Netaji Subhash medical college and hospital multi speciality 350 bedded hospital अनुभवी doctors and trained paramedical staff 24 hours emergency services Netaji Subhash medical college and hospital Amhara Bihta Patna.
Saran के बाहुबली दीनानाथ सिंह और प्रभुनाथ सिंह, उन पर कांग्रेस के एमएलए यानी कि सारण से जो एमएलए थे अशोक सिंह, उनकी हत्या का आरोप उन पर लगाया जा रहा है और इस मामले में आजीवन सज़ा काट रहे हैं। लेकिन इस मामले में कल उम्मीद थी कि कोई राहत मिलेगी, लेकिन रांची हाई कोर्ट ने उन्हें राहत देने से इनकार कर दिया, यानी कि उन्हें कोई राहत नहीं मिलेगी। लेकिन इसके बाद से जो मीडिया में जिस तरह की खबरें आ रही हैं, अगर इस पर बात करें, सारण के बाहुबली प्रभुनाथ सिंह, उनके भतीजे सुधीर सिंह ने जमकर अपनी बात, अपनी भड़ास को अपने सोशल मीडिया अकाउंट से लोगों के बीच रखा। इस दौरान उन्होंने पत्रकारिता पर भी बहुत सारे तीखी बातें कही और उन्होंने निजी अखबार के संवाददाता हैं, लोकल संवाददाता हैं आकाश, उनका नाम बताया जा रहा है, उन पर उन्होंने गंभीर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा वह लगातार विपक्ष से पैसे लेकर उनके खिलाफ रणनीति बना रही है और चुनाव के समय में आकर के उनके चाचा के खिलाफ यानी कि प्रभुनाथ सिंह के खिलाफ दो लाख रुपए की घूस लेकर उन पर संगीन आरोप लगा रहे हैं और उसको जनता के सामने रखा है ताकि उनकी चुनाव की रणनीति जनता के आगे कमज़ोर पड़ जाए, यानी कि उनकी छवि को धुंध करने की कोशिश की गई है। यह बात सुधीर सिंह अपने सोशल मीडिया अकाउंट से कहा है। इस दौरान उन्होंने पुलिस प्रशासन पर जमकर अपनी बात रखी है। उन्होंने कहा कि पुलिस प्रशासन भी जो है उनसे मिली भगत करके चुनाव के समय में उन पर बहुत सारे आरोप लगा रहे हैं और क्या कुछ कहा है उन्होंने अपने इस वीडियो में, इसके लिए आपको यह वीडियो देखना होगा।
वो न्यायालय के प्रक्रिया है। लेकिन दुख इस बात के बाटे कि जेकरा हमनी के बिहार के जनता, देश के जनता जेकरा के थर्ड आइज कहेला, जेकरा के पत्रकारिता जगत कहेला, हमरा नजर में उ कहीं ना कहीं बिकाऊ हो गइल बा, कहीं ना कहीं ओकरा के केहू किन लेले बा। हिंदुस्तान पेपर आज रुआ लोग पढ़ले होखन। आज हिंदुस्तान पेपर में एक पन्ना में हमरा बाबूजी के जीवनी, हमरा बाबूजी के विरोधी लोग निकलवैले रहलक ह ए चुनाव के कुछ दिन पहले।
उ पन्ना निकाले खातिर दू लाख रुपया देवल गई लख। जो उनको लिखना है लिखने दीजिए। अगर मैं सत्य हूं, सही हूं तो सही हूं। ना मैं मीठा बोलता हूं और ना मुझे मीठ मीठ बात करने की आदत है। थोड़ा सा कड़वा बोलता हूं अब, लेकिन हमेशा सही बोलता हूं। मेरा बात उनको लगेगा, एक दिन वही दलाल उनको लेके खा जाएंगे। साहिल, नीरज सिंह, हाँ भाई सब ठीक हो जाएगा। आप लोगों से बहुत बहुत प्यार है। बस आप लोग एक बार आवाज़ उठाइए, एक बार जो जहाँ पर है बड़े पिताजी के जो हितैषी हैं, जो भी रह गए हैं, अगर थोड़ा सा भी लगता है इस बार कोशिश कीजिए आप लोग कि आपके जो बुजुर्ग हैं वो बाहर हों। पचहत्तर साल के बुजुर्ग अगर छपरा हजारीबाग जेल से बैठ के मुस्कुराएं तो ये हमें भी लगता है और आपको भी लगता है। दर्द होता है भाई, जब हमारे अपनों का बात नहीं सुना जाता है, जब हमारे अपने रोड पे खड़े हो जाते हैं, उनकी मदद नहीं कर पाता हूँ, तो याद आते हैं पिताजी। कुछ गुनाहगार रउरा लोग बानी, कुछ हमनी के बानी सब, लेकिन ये सब बात के खत्म करके एक बार बड़का बाबूजी खातिर सोचल जाओ और वहाँ के निकालल जाओ। विकास भाई, ये हाथ जोड़ के रउआ लोग के भाई बेटा विनती कर रहल बा कि जे जहाँ पे बा इकट्ठा होके ईमानदारी से अपन वर्क करो और कोशिश करी कि पचहत्तर साल में नेताजी वापस आए। दीपक चौहान भाई, हम रउआ लोग के भाई बेटा जहाँ बानी हम रउआ लोग खातिर तैयार बानी, हम पीछे ना हट पाए।